bike boat घोटाले में छापेमारी हुई है, जहां पर कई ठिकानों पर ED की छापेमारी चल रही है। लखनऊ, नोएडा और दिल्ली में छापेमारी की गई है। तो आपको बता दें कि संजय भाटी ने जहां-जहां उन पैसों को ठिकाने लगाया था, वहां-वहां पर यह कहा जा रहा है कि छापेमारी चल रही है। लखनऊ में दो टीवी चैनलों पर भी छापेमारी की गई। 1500 करोड़ से ज्यादा के घोटाले की जांच आपको बता दें कि ED, ED कर रही है, जहां bike boat घोटाले के मुख्य आरोपी है संजय भाटी और 150 लोगों को हालांकि इससे पहले ही ED नोटिस भी दे चुका है। तो बड़ी खबर आपको बता दें bike boat घोटाले को लेकर, जहां आज ED कई ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। कहा जा रहा है कि जहां-जहां इन पैसों को ठिकाने लगाया गया है वहां-वहां पर ही छापेमारी, जिसमें लखनऊ, दिल्ली और नोएडा शामिल है। तो 150 लोगों को हालांकि ED पहले ही नोटिस दे चुका था। दरअसल कोर्ट ने यहां सीबीआई को आदेश दिए थे इस पूरे मामले की जांच के, जहां bike boat घोटाले का प्रमुख आरोपी संजय भाटी हैं। 150 करोड़ से ज्यादा का घोटाला ये बताया जा रहा है, जिसकी जांच ED कर रही है और इसी मामले को लेकर छापेमारी भी की गई। तो अब देखना होगा कि छापेमारी के दौरान क्या कुछ अहम जानकारियां यहां से ED को मिल सकती है। हालांकि इस बीच लगातार जानकारी ये भी कि मुमकिन हो कि ये जो जांच का दायरा है ED का, वो आगे भी यहाँ पर और बढ़ सकता है। लेकिन जहां पर इस मामले को लेकर ज्यादा एफआईआर दर्ज की गई हैं, वहीं पर फिलहाल ये छापेमारी कार्रवाई जारी है। बता दें कि दिल्ली में भी कई एफआईआर bike boat घोटाले को लेकर हुई थी, नोएडा में भी और लखनऊ में भी। तो आखिरकार bike boat घोटाला है क्या, ये हम आपको यहां पर बता देते हैं। दरअसल bike boat कंपनी के मालिक जो हैं वो संजय भाटी हैं, जहां लाखों लोगों से अरबों की ठगी उनके जरिए की गई। 2010 में गर्वित इनोवेटिव प्रमोटर्स लिमिटेड कंपनी खोली गई, जहां 2017 में bike boat के नाम से इसकी स्कीम की शुरुआत की गई और स्कीम में बासठ हजार रुपए का निवेश करने की योजना थी, जहां एक साल में एक लाख सत्रह हजार एक सौ अस्सी किश्तों में लौटाने की योजना थी। तो स्कीम यूपी, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, पंजाब और तक फैला था, जहां पर कंपनी में दो लाख पच्चीस हजार से ज्यादा निवेशकों का पैसा फंसा। वहीं 1500 करोड़ से अधिक के धोखाधड़ी का मामला है।
तो 1500 करोड़ से भी ज्यादा का यह घोटाला है और इस घोटाले को लेकर जिस तरह सीबीआई भी जांच कर रही है, अब ED की छापेमारी तीन ठिकानों पर लखनऊ, नोएडा और दिल्ली में चल रही है। दिल्ली से हमारे साथ हमारे सहयोगी अमित दुबे जुड़े हुए हैं, इसके साथ ही लखनऊ से हमारे साथ हमारे सहयोगी गगन मिश्रा जुड़े हुए हैं। दोनों का ही रुख करेंगे। सबसे पहले अमित, आपके पास यहाँ पर आना चाहेंगे। अभी दिल्ली में कहां कहां पर ये छापेमारी चल रही है और कब से शुरू हुई ये छापेमारी और कितना और समय लगेगा और क्या कुछ अहम दस्तावेज यहां से हासिल हुए हैं?
देखिए, ED के पास जिस तरह से ED पहले से ही सबूत जुटा रहा था, इसके बाद दिल्ली के अलग अलग इलाकों में छापेमारी ED की तरफ से की गई है, जिसमें कि जहां-जहां संजय भाटी ने जो निवेश किए थे उन्हें लेके यहां पे छापेमारी की गई। अब तक जो सूत्र बता रहे कुछ कागजात बरामद हुए, उन कागजात के सहारे जो है जहां-जहां निवेश है ED और ज्यादा उसमें पहुंचने की कोशिश करेगी। लेकिन अभी तक ED की कार्रवाई दिल्ली की पूरी नहीं हुई है। जब कार्रवाई पूरी होगी उसके बाद वहां से क्लू निकल के आएंगे, क्योंकि छापेमारी के दौरान पूरी बिल्डिंग को जो है वो यहाँ पे सीज किया गया है और किसी को भी अंदर या बाहर जाने की परमिशन नहीं है। और कई अहम दस्तावेज जो है वो इस छापेमारी के दौरान मिले हैं। और जिस तरह से तमाम निवेशकों का पैसा फंसा और जो प्रलोभन दिया गया दिया गया था इस कंपनी, संजय भाटी की कंपनी की तरफ से, और लोग अपने आप ही इन, इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए चले गए। बासठ हजार रुपए खासतौर पर उस टाइम तय किए गए थे, जो बासठ हजार रुपए के निवेश के साथ ही एक बाइक खरीदनी होती थी और जिसमें कि दस हजार रुपए का रिटर्न मिलता था।
हम्म।
शुरुआती दौर में काफी लोगों को रिटर्न मिला और यही वजह थी कि जब लोगों को रिटर्न मिलना चालू हुआ, लोगों को लगा कि उनका पैसा एक से डेढ़ साल के अंदर डबल होने वाला है, तो ऐसे में ज्यादा से ज्यादा लोग जो है इस कंपनी में निवेश करने लगे और उसके बाद फिर इस तरह का फ्रॉड आया जिससे निवेशकों का पैसा फंस गया और अब तक नहीं मिला।
हम्म।
इसी मामले को लेकर पिछले साल एफआईआर भी दर्ज हुई थी और अब ED उसी कार्रवाई को आगे बढ़ा रही है। जी।
बिल्कुल अमित, रुख करेंगे आपका एक बार फिर से। गगन का रुख कर लेते हैं यहाँ पर। गगन, लखनऊ में भी कार्रवाई चल रही है, छापेमारी चल रही है, वहां पर कब तक ये छापेमारी चलेगी और क्या अहम चीजें वहां से हासिल हो पाई हैं?
देखिए रितु, जिस तरह से यहाँ पे छापेमारी चल रही है बाइक बोट घोटाले को लेकर, उसमें बता दें कि जो बाइक बोट घोटाले का जो मास्टरमाइंड था संजय भाटी, उसने एक कंपनी शुरुआत की थी जो गर्वित इनोवेटिव प्रमोटर लिमिटेड थी। उसी कंपनी के नाम से जो लखनऊ में जहां पर छापेमारी चल रही है, बी एन तिवारी के घर पे छापेमारी हो रही है, उनकी जो लग्जरी गाड़ियां थी वो उसी कंपनी के नाम, नाम पे थी। साथ ही साथ संजय भाटी ने एक निजी चैनल का स्थापना की थी, उसमें भी जो पैसा लगा था वो भी अब बी एन तिवारी के द्वारा चलाया जा रहा था। उसी को लेकर ED ने यहाँ पर उस निजी चैनल में और साथ ही साथ चैनल के मालिक जो हैं उनके घर पर छापेमारी की है। अहम दस्तावेज उन्होंने इकट्ठा कर लिए हैं और साथ ही साथ वो गाड़ियां, जो गाड़ियां उस कंपनी के नाम थी उनको भी सीज करने की तैयारी चल रही है।
जी। हम्म।
साथ ही साथ क्योंकि जो पूरे बोट बाइक घोटाला है वो अब लखनऊ ट्रांसफर कर दिया गया था। ईओडब्ल्यू और ED लखनऊ की टीम उस पूरे मामले को देख रही थी। उसी के चलते अब लगातार लखनऊ में जो जहां जहां संजय भाटी की कंपनी ने पैसा निवेश किया था उन पर ED की नजर है।
हम्म।
और साथ ही साथ जहां पर आज छापेमारी चल रही है जिसमें राजाजीपुरम और गोमती नगर में है, वहां पर जो जो गर्वित इनोवेटिव प्रमोटर लिमिटेड के नाम से जो जो निवेश किया गया था, चाहे वो गाड़ियां हो या अन्य कोई उपकरण हो या किसी आ, किसी ज, कोई जमीन खरीद फरोख्त की गई थी, उन सभी जमीनों के या गाड़ियों के कागज दस्तावेज हैं वो इकट्ठा किए जा रहे हैं आखिर।
जी। जी। हम्म। हम्म।
और साथ ही साथ बी एन तिवारी की क्या भूमिका थी इस बाइक बोट घोटाले को लेकर या संजय भाटी से उनके क्या संबंध थे, उन सभी पहलुओं पर जांच कर रही है और यहाँ पर छापेमारी कर रही है।
बिल्कुल। हम्म। चलिए, धन्यवाद आप दोनों का ही, अमित आपका भी और इसके साथ ही गगन आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।